नीमस में ओमिक्रोन का पहला केस, पहले कोरोना पोजिटिव आये व्यक्ति में अब ओमिक्रोन की पुष्टी नमस्कार मेहूरीया विपलिवाल और आप देख रहे हैं डिजिटन ल्यूज चैनल MP7 News आप MP7 News चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, वह बेल आइकोन को प्रेज जरूर जरूर करें देखिए नीमस जिले की विशेश बड़ी खबर जी हाँ, नीमस जिले में भी ओमिक्रोन संक्रमने 10 तक दी दी हैं बीते दीनों एक व्यक्ती पोजिटिव पाया गया, जिसकी रिपोर्ट आज फिर से प्राप्त हुई और उसी रिपोर्ट में ओमिक्रोन की पुष्टी हुई है जीला अस्पताल से मिली जानकारी के अनुसार बीते दीनों नीमस शहर के बोहरा गली निवासी की कोरोनाव रिपोर्ट पॉजिटिव आई थी जिसके बाद उसके सेंपल को जाज के लिए दिल्ली लेब में भेजा गया गुरुवार देर रात दिल्ली से फिर सेंपल की रिपोर्ट प्राप्त हुई जिसमें एक व्यक्ति की रिपोर्ट में ओमिक्रोन के लक्षन पाया गया है यानि वह व्यक्ति ओमिक्रोन पॉजिटिव है जिला जिकित सालाई के सिविल सर्जल अनिल कुमा मिश्रा का कहना है कि बीते दिनों बहरा गली निवासी व्यक्ति की रिपोर्ट कोरोना पोजिटिव आई थी जिसकी एक जास दिल्ली भेजी गई थी जिसकी कल रात आई रिपोर्ट में वो ओमिक्रोन पोजिटिव पाया गया जिला प्रशाशन को इसके लिए अवगत करा दिया है निमत जिले की खबरों की जानकारी के लिए देखते रहिए हमारे साथ यूट्यूब न्यूस चैनल MP7 News